हेलो मेरे दोस्तों, आप सबका स्वागत है सीखो CorelDRAW hindi में Creative Thinkers Hub के चैनल पे। आज हम देखेंगे कि किस तरह से रॉयल साइकिल्स कंपनी का लोगो हम बना सकते हैं। पॉलीगॉन लो और ये फाइव साइज को ट्वेंटी कर दो, ठीक है, और इसको साइज भी अभी हंड्रेड आप दे दो। अभी क्या है कि इसके अंदर अभी हम सिलेक्टेड करेंगे, टू सिलेक्टेड जूम करके इसको 360 डिवाइड बाय 29 होता है 9, तो हम 9 डिग्री से उसको रोटेट कर देंगे, ठीक है। ये हो गया, तो ये सीधा हो जाता है, सीधी लाइन हो जाती है। अभी यहाँ पे एक rectangle tool edge to edge node to node लेते हैं और यहाँ पे इसको आठ, आठ एम एम तक हम अंदाजे से यहाँ पे छोड़ देते हैं, ठीक है। तो इसको आप चेंज करेंगे ना, ये देखो ये चेंज हो रहा है, तो इसको कन्वर्ट टू कर्व्स कर दो तो ये हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। तो ये हंड्रेड आप जो भी साइज चेंज करेंगे ना वो प्लस माइनस होगा, उसको कॉपी पेस्ट करो, इसको ये अनलॉक करके ट्वेंटी फाइव कर दो और इसको लेफ्ट अलाइन कर दो। डुप्लीकेट करने के बाद वापस यहाँ पे बेस राइट और राइट अलाइन कर दो। अभी हम क्या करेंगे, अभी वापस हमारा हेक्सागन टाइप सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं और ये अभी यहाँ पे नोट डालते हैं। अभी ये यूज करने में हमको फायदा क्या है, हमने गेयर पहले भी बनाया, आप पुराने वीडियो में देखेंगे तो हमने ये, ये अलग टूल से गेयर बनाया। इसमें क्या होता है, आप एक ही ये बनाएंगे ना, इसके बाद ये देखो सब बाकी के ऑटोमेटिकली बन रहे हैं। यहाँ पे और एक नोड आप सिलेक्ट करो और यहाँ पे डाल दो, ठीक है। और जो भी हमारा अभी एक्स्ट्रा है ना, ये, ये और ये पीछे का डिलीट कर दो, ठीक है। और ये जो बीच का जो ये ऐसा बाहर आ रहा है उसको भी डिलीट कर दो। अभी हम क्या करेंगे कि ये गेयर को सही करेंगे, तो ये अभी वन एम एम डाल देते हैं ग्रिड लाइन डालने के बाद, और ग्रिड लाइन को अंदर ले लो। सेम हम दूसरी, दूसरे तरफ से भी करेंगे, ये यहाँ पे और एक एम एम अंदर, ठीक है। ये हो गया। अभी एक एम एम बाहर, दोनों तरफ से बाहर, ठीक है। और अभी हम यहाँ पे सिलेक्ट करके कंट्रोल दबा के हम ये नोड पे आएंगे। ओ, ये स्नैप नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे स्नैप टू गाइडलाइंस भी एक्टिवेट कर दो, तो ये परफेक्ट गाइडलाइन पे आ जाएगा, ठीक है। ये आ गया, देखो इंटरसेक्शन आ रहा है। कंट्रोल दबा के ये करो, और ये आपको अंदाजे से करना पड़ेगा, पर ये लाइन नहीं छोड़ना, जो पीछे की जो लाइन है ना वो लाइन नहीं छोड़ना। ये देखो ये परफेक्ट अपना गेयर आ गया। अभी इसको राउंडिंग करते हैं। ये राउंडिंग करने के लिए हम अभी क्या करेंगे, डॉकर्स में ये कॉर्नर्स है ना उधर चले जाते हैं, और फिलेट में आके ये टू एम एम लिख के अभी हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे तो ये अप्लाई एक्टिवेट हो जाएगा। अप्लाई दबा दो, ये ऑटोमेटिक राउंड हो गया, तो हमारा गियर यहाँ पे बन गया। ठीक है, तो ये हमारा राउंडेड गियर हो गया। इसको बंद कर देते हैं। अभी यहाँ पे सर्कल डालते, तो ये सर्कल कंट्रोल दबा के आप बनाओ परफेक्ट, इसको लॉक कर दो और 85 डाल के इसको गियर के परफेक्ट सेंटर में डाल दो। फिर सर्कल को डुप्लीकेट करो, कॉपी पेस्ट, और यहाँ पे 25 कर दो। ठीक है, हो गया। तो ये हमारा अभी हम यहाँ पे उसके जो कनेक्टर है ना वो बनाए। तो ये बीजियर टूल लेके यहाँ पे एक अंदाजे से बस ये आप इस तरीके का एक शेप बना दो, हो गया। अभी ये लाइन को आप कर्व कर दो और अंदर डाल दो, ये लाइन को कर्व करके आप अंदर डाल दो। ठीक है, अभी हम क्या करेंगे कि ये थोड़ा पतला लग रहा है, चलो ठीक है, इसको अभी हम थोड़ा और मोटा करते हैं, ये मोटा कर देते हैं, इसको ऊपर कर देते हैं थोड़ा सा, और ये जो है ना इसको और हल्का सा कर्व हम दे देते हैं, हाँ इस तरीके से। ओके, ये हो गया। अभी हम इसको सर्कल से trim करेंगे और ये और बड़ा सर्कल सिलेक्ट करके इंटरसेक्ट करेंगे और इसको डिलीट कर देंगे। ये हो गया। अभी यहाँ पे इसको सेंटर, सेंटर ऑफ सर्कल लेके कंट्रोल दबा के राइट क्लिक लेफ्ट क्लिक करेंगे तो डुप्लीकेट हो जाएगा और कंट्रोल डी करके ये कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, अभी ये सर्कल को हम हल्का है ना 25 से 25.5 कर देंगे। ये हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपने जो trim किया ना उसके अंदर बहुत सारी जैगेड एजेस आती है, तो ये इसको हम पहले सबको weld कर देते हैं सर्कल के साथ और फिर ये डिलीट कर देंगे, और ये जो बाहर का है ना उसको गियर के साथ trim कर देंगे। अभी ये एलिमेंट हम यहाँ पे लेते हैं और इसको हम अभी हमारे ऑब्जेक्ट के बीचों बीच रखेंगे यहाँ पे। ओके, तो ये यहाँ पे रखेंगे और इसको साइज देते हैं 25। ओके, और सी ई करके इसको बीच में रख देते हैं। ये थोड़ा हल्का छोटा कर देते तो अंदर आएगा। हाँ ये देखो, ये खूबसूरत लग रहा है। ये हम क्यों कर रहे हैं अभी, क्योंकि हमको रॉयल गे, गे, रॉयल साइकिल्स का हम लोगो बना रहे हैं। ठीक है, ये भी हम open graphic design dot com से हम फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये है ना ये ऐसा नहीं है कि ये कर्व हम नहीं बना सकते, ये हमेशा बना सकते हैं, पर ये हम टाइम बचाने के लिए ये थोड़ा बहुत जो हमारे पास पहले से थोड़ा पड़ा हुआ था वो हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये वाला कर्व हम ले लेते हैं क्योंकि हमको एक रॉयल गियर बनाना है, ठीक है, और गियर रॉयल लगना चाहिए। तो ये उसमें ये सब डिज़ाइन वो हम एनग्रेव करेंगे तो ये रॉयल लगेगा। तो ये अभी हम बनाएंगे, इसको एक साइज दे देते हैं, फिलहाल अभी 83 देते हैं, देखते हैं। और ये गे-, इसको सी ई, नहीं नहीं ये तो बहुत छोटा है, इसको अभी बड़ा करते हैं पहले। हाँ ये कंट्रोल दबा के आप बड़ा करो और यहाँ पे ये 95 का साइज सही है। ओके 95 हो गया। इसको अभी कॉपी पेस्ट करेंगे और यहाँ पे हम 93 का साइज देते हैं। ओके ये हो गया। अभी ये और ये हम दोनों को trim कर दें, हो गया, ये डिलीट कर दें। अभी ये यहाँ पे एक काम करते हैं, ये नहीं ये वाला कनेक्टर लेते हैं, ये थोड़ा और थोड़ा इसमें डिजाइन है, ठीक है। इसको रोटेट कर देते हैं 180 डिग्री, इसको छोटा करके बराबर आप अलाइन कर दो। ये पोजीशन आया है, हाँ ये अच्छा है, ओके ये अच्छी पोजीशन है। और यहाँ पे अभी इसको ब्लैक करके आपको पहले इसको अनग्रुप करना पड़ेगा और फिर weld करना पड़ेगा, तो ये सिंगल ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ से उसका सेंटर ऑफ रोटेशन सेंटर में डाल दो, कंट्रोल दबा के यहाँ पे राइट क्लिक लेफ्ट क्लिक करो और कंट्रोल डी, ये हमारा कंप्लीट हो गया। ओके, तो ये सब यहाँ पे आ गए, सबको सिलेक्ट करो, ये हमारा trim किया हुआ सर्कल को सिलेक्ट करो और सबको weld कर दो, तो ये इस तरीके से हो जाएगा। ओके, ये हमारा कंप्लीट हो गया। अभी ये ऑब्जेक्ट को आप डुप्लीकेट करो, फिर से गियर को यहाँ पे कॉपी पेस्ट करके, और ये इसको हम extrude करेंगे। अभी हम पूरा क्यों नहीं ले रहे, क्योंकि हमको अभी सिर्फ गे-, गियर का पीछे का ही चाहिए ना, आगे तो हमने वहां पे एचिंग टाइप इफेक्ट दिया है। तो इसको 10 का डेप्थ देके आप ये टेन का डेप्थ दे दो तो ये इस तरीके से दिखेगा। ओके, ये हो गया। और इसको अभी ब्रेक अपार्ट, extrude को ब्रेक अपार्ट कर दो। फिर ये सबको सिलेक्ट करके आप उसको एक ग्रे कलर दे दो, एक फिल, ये आ गया। कंट्रोल जेड करो, ठीक है। और फिर इसको पेज अप और ये यहाँ पे, ओके। तो फिर इसको जो ग्रुप किया है, ये ये जो पीछे का जो ऑब्जेक्ट है ना, जो ग्रे किया था, उसको व्हाइट कर दो, ठीक है। ये हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमको यहाँ पे अभी bevel इफेक्ट चाहिए। तो ये बेवलिंग का जो इफेक्ट आएगा ना उसके अंदर, तो ये बहुत खूबसूरत आएगा। तो ये अभी आप इसको कितना bevel चाहिए आप यहाँ पे एडजस्ट करके वहाँ पे रख दो, ओके। ये अच्छा लग रहा है, ओके। अभी हम क्या करते हैं, ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है ना उसको एक फिल दे देते हैं, ये इसको एक फिल दे देते हैं, गॉट इट। और फिर उसके बाद ये यहाँ पे इंटरैक्टिव फिल देके हम अभी इसमें कलर भर देंगे। ये देखो ये वाइट वाइट क्यों आ रहा है, क्योंकि हमने वाइट कलर डाला, ठीक है। तो इसमें कलर डाल दो पीछे की साइड पे, तो ये आ जाएगा। अभी अंदाज से कुछ डालते हैं क्योंकि हमको इसके ऊपर ज़्यादा काम करना है। फाउंटेन फिल हो गया। अभी यहाँ पे हमारा जो कलर चाहिए ना, वो सब कलर अलग-अलग पोजीशन पे आप भर दो। देखते हैं अभी किस, नहीं ये वाइट डालने से ये तकलीफ हो रही है, वाइट को बदल दो। तो कहाँ पे भी ये वाइट नहीं आना चाहिए, ठीक है। वो हिसाब से दूसरे कलर भी हल्के हल्के हमको डार्क करने पड़ेंगे, ओके। इसको हम टेन परसेंट ही देते हैं, ज़्यादा नहीं। और ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब ये आपके हिसाब से इसको एक एंगल दे दो तो ये यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा ये है इसको भी हम एक फिक्स कलर दे देते हैं। ये देखो ये अभी हमारा यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। ये कलर थोड़ा डार्क हो रहा है, हाँ ये लाइट कलर देते हैं। ओके, यहाँ पे अभी सबको सिलेक्ट करके हम अभी यहाँ पे नो फिल दे देते हैं, नो आउटलाइन सॉरी। तो ये नो आउटलाइन देने से ये अभी हम लिखेंगे हमारा नाम रॉयल, गेयर बन गया, अभी रॉयल साइकिल्स लिखना है, ठीक है। तो ये क्वीन ऑफ टुडे नहीं, ये ये फॉन्ट चलो देखते हैं क्या है। ये क्वीन ऑफ टुडे, तो ये फॉन्ट नहीं, ये तो प्लेफुल फॉन्ट आ रहा है, हमको क्वीन फॉन्ट चाहिए, क्वीन ये ऊपर है, हाँ ये ये रहा। ओके, ये देखो ये हमारा रॉयल फॉन्ट है, ठीक है। तो द क्वीन फॉन्ट आप ले सकते हो। अभी यहाँ से ये ओ हटा देते, ओ तो हमारा गेयर से बन जाएगा, और वाई एल को कट करके हम यहाँ पे नए से उसको पेस्ट कर देते, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे हो जाता। अभी ये यहाँ पे पोजीशन कर दो और इसको अभी हम छोटा बड़ा कर देते हैं, आर को भी रख देते हैं और इसको छोटा कर देते हैं। आर को भी सिलेक्ट करके सबको बेस अलाइन कर दें। अभी हम बनाएंगे अपना ग्रिड। तो ये ग्रिड को बनाने के लिए अभी एक रेक्टेंगल लो, ठीक है। आप कौन सा भी लोगो आप बना रहे हो ना, ये इसको लॉक कर दो, अभी अनलॉक करते हैं और 60 कर दो, तो ये हमारा 5 पॉइंट का हम पूरा ग्रिड बनाएंगे, ठीक है। 5 पॉइंट बोलो कि 15 पॉइंट बोलो, हम वो हिसाब से पूरा ग्रिड बनाएंगे, ठीक है। तो ये 60 का हुआ, ओके। इसको शिफ्ट पेज डाउन कर दो तो फिर ऊपर के आप टेक्स्ट सिलेक्ट कर सकते हो, ओके। ये आर को कन्वर्ट टू कर्व्स कर दो और इसको साइज आप 60 दे दो, ठीक है। यहाँ से, यहाँ से भी आप दे सकते हो। ये सिलेक्ट करो, लॉक करो और 60 करो। लॉक करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका फॉन्ट यहाँ पे डिस्टॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। और डिस्टॉर्शन फॉन्ट डिज़ाइनर उस हिसाब से डिस्टॉर्शन फॉन्ट पे काम नहीं करते, ठीक है। अभी हम ये सर्कल को फिलहाल अभी बॉटम अलाइन कर देते हैं और इसको छोटा कर देते हैं, ओके। ये अभी टेम्परेरी है, ये रहने दो, ठीक है। अभी हम इसको डुप्लीकेट करके ये वाई एल के ऊपर डालते हैं और ये देखते हैं कितना है। अभी ये देखो, ये भी परफेक्ट हमारा 45 है, तो हमारा 5 या तो 15 की जो अपन ग्रिड सोच रहे हैं ना, वो हिसाब से ही ये होने वाला है, ओके।
अभी ये चीज़ को अभी हम नहीं खेलते, अभी रहने दो, ठीक है। ये बाद में हम ग्रिड एडजस्ट करेंगे पूरा। ये वाई एल को ले लो और इसको हम 15.4 ये यहाँ पे इस तरीके से डाल देते हैं। ये यहाँ पे ऊपर ले लो और ये देखो ये ए ऊपर थोड़ा बाहर निकल रहा है, तो इसको आपको एडजस्ट करना ज़रूरी है। तो उसके जो नोड्स है ना ए के, वो सब नोड्स अपन शेप टूल से हम सिलेक्ट करेंगे। अभी ये सिलेक्ट हो गया, अभी कंट्रोल कट करो, कंट्रोल एक्स और कंट्रोल वी, ठीक है। तो ये कट और पेस्ट हो गया। तो ये हम अभी हल्का सा यहाँ पे हटा देते तो ये वाई ए एल में गैप सेम हो गया। अभी ये सबको सिलेक्ट करो, ग्रुप करो और इसको 45 कर दो, ठीक है। ये हो गया। इसको बेस अलाइन कर दो और यहाँ पे लेफ्ट अलाइन कर दो, डन। अभी हम क्या करेंगे, ये, ये गेयर है ना हल्का सा नीचे आना चाहिए, तो ये 5 पॉइंट का हमारा नजिंग है ना, तो उसको 5 पॉइंट नीचे लेके अभी हम इसको सिर्फ 65 कर देते हैं, ठीक है। वापस इसको टॉप करो और 5 पॉइंट नीचे आने दो। तो ये क्या हुआ, ये हमारा 10 पॉइंट नीचे आ रहा है और 5 पॉइंट ऊपर आर से नीचे। अभी ये सबको सिलेक्ट करो, अलाइनमेंट टूल में जाओ, अलाइन एंड डिस्ट्रीब्यूट, इसको ज़ीरो करो एच को, हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट को, और ये सबको इस तरीके से अलाइन करो। अभी इसको आप ग्रिड के हिसाब से आप यहाँ पे ग्रुप करके उसको ये एल को यहाँ लेफ्ट अलाइन करो, ठीक है, हो गया। अभी हम क्या करेंगे, ये जो, अ, इसके नीचे का अभी ये 10 के ऊपर भी एक ग्रिड डाल देते हैं, इसको कॉपी पेस्ट करते हैं, एक ग्रिड यहाँ पे डालते हैं, ठीक है। तो ये हमारा, अ, 55 का ग्रिड होगा, ये lock, okay, 55 top, okay. और फिर ये छोटा क्यों हो गया, नहीं बाहर जाता, इसको राइट अलाइन कर दो और फिर इसको फिर से कॉपी पेस्ट करके हम नीचे यहाँ पे 10 डाल देते हैं, ठीक है। तो ये अनलॉक करो और इसको 10 करो, गॉट इट तो ये हमारा कंप्लीट हो रहा है। ये देखो, ये बाहर आ रहा है क्योंकि ये लॉक हमना, हमारा लॉक था वो टाइम पे, कोई नहीं। तो ये अभी हम लिखेंगे साइकिल्स। अभी इसके लिए हम फॉन्ट लेंगे स्क्रिप्टीना, ये स्क्रिप्टीना फॉन्ट, ओके। ये फॉन्ट क्यों ले रहे हैं? क्योंकि इसके अंदर जो लूप्स है ना, ये लूप्स हमको बहुत अच्छे लग रहे हैं और ये साइकिल्स, वर्ड साइकिल्स को थोड़ा एक स्टाइलिस्टिक लुक दे रहा है। रॉयल तो है ही पर स्टाइलिश भी है, ठीक है। तो वो हिसाब से हमने ये फॉन्ट चूज किया। अभी ये सी को सिलेक्ट करो और इसको 200 कर दो, ठीक है। क्यों हम ये कर रहे हैं? क्योंकि अगर आप देख रहे हो ना तो ये सी है ना काफी छोटा था, अभी देखो बराबर दिख रहा है। और अभी ये सी को हम बड़ा किए हैं तो अभी उसको नजदीक भी लाना पड़ेगा, ओके। तो ये हम हमारे शेप टूल से नज़दीक लाके यहाँ पे अभी अलाइन करके एडजस्ट करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो थोड़ा अभी इसके साथ खेलना आप शुरू कर दो। ये आ रहा है। अभी इसको वापस कॉपी पेस्ट करते हैं और देखते हैं ये कहाँ तक आ रहा है। ये देखो, ये अरे वाह, ये तो 65 पे परफेक्ट आ रहा है। चलो अच्छी बात है। इसको 65 पे यहाँ पे हम एडजस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा बिल्कुल सही सही सब 5 पॉइंट पे इसको बेस अलाइन कर देते हैं, ओके। और अभी हम ये पूरा है ना इसको सिलेक्ट करके हम साइड पे इसको रहने देते हैं। अभी क्यों रहने दे रहे हैं? क्योंकि अभी यहाँ पे ये जो है ना जितना भी पहले ये ग्रिड है ना सिलेक्ट करके हम पूरा ग्रिड को हम पेज डाउन कर देते हैं। ग्रुप करो, शिफ्ट पेज डाउन। अभी ये आर और सब अलग हो गए, ओके। तो ये ग्रिड जो हमने पीछे ले लिए ना उसको हम यहाँ पे डुप्लीकेट कर देते हैं। तो ये हमारा ये जितना भी ग्रेडियंट है ये है वो सबको हम वाइट कर देंगे क्योंकि ये हमारा ब्लैक एंड वाइट लोगो है राइट हैंड साइड का। अभी यहाँ पे हम कलर भरेंगे, तो इसको हम कलर देंगे रॉयल ब्लू, क्योंकि ये रॉयल है तो ये रॉयल ब्लू हम देंगे। और फिर उसके बाद हम आउटलाइन देते हैं, है तो ये राउंडेड कॉर्नर्स और 4 पॉइंट, तो ये आपका इस तरीके से लोगो दिखेगा। तो ये जो राइट हैंड साइड पे आप देख रहे हो इतना पतला फॉन्ट है, तो ये आपका अच्छा गाढ़ा फॉन्ट होगा और ये दिखने में भी अच्छा दिखेगा। अभी थोड़ा सा नीचे ले लो और यहाँ पे कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट, तो हमारी जो आउटलाइन फोर पॉइंट की है ना वो ऑब्जेक्ट बन जाती है। दोनों को weld कर दो तो ये कंप्लीट थिक फॉन्ट एक बन जाता है। तो ये जो इतना पतला फॉन्ट था अभी ये मोटा हो गया, ठीक है। इसको बेस अलाइन कर दो और ये देखो अभी हम इसको अभी यहाँ पे अलाइनमेंट शुरू करेंगे। ये ध्यान रखें कि आप ये बड़ा छोटा करने के टाइम पे यहाँ पे ग्रिड डाल देते हैं। अरे वाह, तो ये भी 42 है, इसको 45 कर दो और इसको यहाँ पे अलाइन कर, ठीक है। ये हो गया। इसको हम अभी थोड़ा हटा, छोटा कर देते हैं। आपको बेस नहीं छोड़नी है, तो जो भी आप इसको छोटा बड़ा करेंगे ना तो ऊपर से ही नीचे की तरफ आपको करना है, ठीक है, क्योंकि बेस नहीं छोड़ेंगे। अभी ये आपका गाढ़ा वाला फॉन्ट जो है, जाड़ा फॉन्ट है weld किया हुआ, उसको नीचे आप रख दो, ठीक है। ये आ गया, इसको ब्लैक कर देते हैं, चलो डन। और अभी इसको डुप्लीकेट करके दूसरे साइड पे भी ले लेते हैं। तो जैसे जैसे हमारा होते जाएगा ना, हम ब्लैक एंड वाइट लोगों में भी चेंज करते जाएंगे। ये ग्रिड हटा देते हैं और इसको परफेक्ट ये ऑब्जेक्ट के हिसाब से हम बड़ा कर देते हैं। ये देखो कितना अच्छा आ रहा है, ये लूपिंग भी बराबर हो रहा है, ये हुक भी सही आ रहा है, बिल्कुल सही है। ओके, अभी हम गेयर को कॉपी पेस्ट करेंगे, ऊपर लेके आएंगे और हमारे टेक्स्ट से trim कर देंगे। ये जो हम यहाँ पे ये जितने भी नोड्स है हटा दो। ओके, तो ये जो हमने ये करने के बाद ये ऊपर वाले ग्रिड के साथ आप इसको अनग्रुप करके वापस ग्रुप कर दो और शिफ्ट पेज डाउन नीचे डाल दो। ये जो हमने साइकिल्स कॉपी किया था पहले, उसको आप ये सी है ना, अभी हमको हुक बनाना है, तो ये इतना सी रखना ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि हमको अभी सी को पहले अलाइन करना पड़ेगा सही जगह पे, और फिर हम फिर से नोड्स में आके, शेप टूल में आके ये नोड्स डिलीट करेंगे, ठीक है। तो ये एक सिस्टमैटिक तरीका होता है जहाँ पे आप कुछ गलत नहीं कर रहे हो। अभी नोड्स उतने ही सिलेक्ट करने हैं जहाँ पे आपका सी का स्ट्रक्चर खराब ना हो। आपने देखो ज़्यादा नोड्स डिलीट कर दिए, हुक तक अगर सपोजिंग चले गए तो ये आपका सी का स्ट्रक्चर खराब हो सकता है, ठीक है। तो ये यहाँ तक आओ, बिजियर टूल में आओ, एक छोटा सा ये शेप बनाओ ठीक है, उसको हेयरलाइन कर दो, ये बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि हम अभी यहाँ पे trim करने वाले हैं। तो ये इसको कर्व दे के ये सेम जो हमारे गेयर का जो शेप है वो डाल के उसको trim कर दो हमारे हुक के साथ, और ये स्ट्रक्चर डिलीट कर दो। ये देखो इस तरीके से, ठीक है। तो ये हमारा आ गया। अभी हम ए के एरिया के साथ खेलेंगे, तो उसके लिए अभी यहाँ पे आते हैं और इसको इंटरसेक्ट कर देते हैं हमारे टेक्स्ट के साथ, ठीक है। तो ये देखो, ये छोटे छोटे जो आपको स्ट्रक्चर आ रहे हैं ना, इस तरीके से आएँगे। हम सब स्ट्रक्चर को पेज अप करके फिर हम येलो कलर दे देते हैं, ठीक है। तो ये अनग्रुप करो, इसको ब्रेक अपार्ट भी करना पड़ेगा क्योंकि ए के सब स्ट्रक्चर जॉइंट है। और ये इसको हम ब्लैक कर देते हैं, इसको भी ब्लैक कर देते हैं, ठीक है। और इसको डिलीट कर दो। चलो इसको आगे से आने दो लूप को, ओके। अभी जितना भी हमने ब्लैक किया है ना उसको हम अभी trim करेंगे, इसको trim करेंगे। ये हम trim क्यों कर रहे हैं, आप ऐसे भी छोड़ सकते हो, पर trim क्यों कर रहे हैं, अगर आपको सेपरेशन करना है कलर का, ठीक है, तो कलर का सेपरेशन आप trim किए बिना आपका बराबर नहीं होगा, तो ये trim करना ज़रूरी है। अभी ये छोटा वाला भी हम ये लूप के साथ trim कर देंगे, तो कलर सेपरेशन आपका बिल्कुल सही होगा, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं होगी, ओके। ये साइकिल्स को डिलीट कर देते हैं, इसको और ये पूरे ग्रिड को हम अभी यहाँ पे लेके जाएँगे। तो पहले ये साइकिल्स को डिलीट करो, ये पूरा ग्रिड डिलीट करो, ठीक है। और ये ग्रिड और साइकिल्स और हुक को ना भूलना, हुक ज़रूरी है, ठीक है। ओ ये एक डिज़ाइन भी कॉपी हो गया, उसको छोड़ दो, उसको डुप्लीकेट कर दो और आर का जो नोड है ना वहाँ पे लाके छोड़ दो। ये हमारा ये कंप्लीट हो जाता है। अभी ये साइकिल्स जो है उसको पूरा ब्लैक कर दो। तो ये हिसाब से हमारा कलर और ब्लैक एंड वाइट लोगो, ये रॉयल साइकिल्स, या तो आप ये सेम चीज़ रॉयल मोटर्स के लिए भी कर सकते हो, ठीक है। नीचे साइकिल्स के बदले मोटर्स लिख दो तो भी आपका काम सही आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे लिख सकते हो। तो ये हमारा लोगो कंप्लीट हुआ। अगर आपको ये लोगो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले, क्योंकि बांटने से ही ज्ञान बढ़ता है। शुक्रिया।